अलो फ्रेंड्स वेल्कम टू माई यूटूब चैनल एम जी जे और मैं आपका दोस्त अम्जित ताहिए दोस्ता आई आप से बहुत ही मात्तपुन दस सवाल पूछे जाएंगे और उन सवाल का जाब देने के लिए आपके पास होंगे पास से किन हमारा पहला सवाल है भारत के किस राज्ये में पूर्सों की तुन्ना में महिलाओ की संख्या सबसे कम है अपना आंसर कमेंट कीजिए सही जवाब है भारत के राज्यस्थान राज्ये में पूर्सों की तुन्ना में महिलाओ की संख्या सबसे कम है हमारा दूसरा सवाल है भारत की पहली महिला विदेश मंतरी सुस्मा सावराज का निधन कब हुआ था अपना आंसर कमेंट कीजिए भारत की पर्थम महिला विदेश मंतरी सुस्मा सावराज का निधन 6 अगस्ट 2019 में हुआ था हमारा तीसरा सवाल है हीरा चमकदार ही क्यों दिखाई देता है अपना आंसर कमेंट कीजिए सही जवाब है सामोविक आंतरिक परिवर्थन के कारण हीरा चमकदार दिखाई देता है हमारा चोता सवाल है विटामिन E की खोज कब हुई थी अपना आंसर कमेंट कीजिए सही जवाब है विटामिन E की खोज सन 1922 में हुई थी हमारा पाचवा सवाल है रोलेक्स घडी का कितने परतिसत पैसा डोनेशन में जाता है अपना आंसर कमेंट कीजिए रोलेक्स घडी की सबसे महिंगी कमपनी है जो एक NGO दुआरा चलाई जाती है इसका नब्व परतिसत पैसा डोनेशन में जाता है क्योंकि इस कमपनी का मालिक एक अनात बच्चा था हमारा चटा सवाल है उत्तरी अमरीका की खोज कब और किसने की थी अपना अंसर कमेंट कीजिए सही जवाब है उत्तरी अमरीका की खोज सन्ट 14-92 इस्वी में कोलम्बस ने की थी हमारा साथवा सवाल है पिर्थवी यानि जमीन पर सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला धातु कोन सा है अपना अंसर कमेंट कीजिए पिर्थवी पर यानि जमीन पर सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला धातु एलुमूनियम धातु है हमारा आटवा सवाल है ओलंपिक खेलो का आयोजन किसके दुवारा किया जाता है अपना अंसर कमेंट कीजिए सही जवाब है ओलंपिक खेलो का आयोजन अंतराश्टिय ओलंपिक सिमीती के दुवारा किया जाता है हमारा नौवा सवाल है भारत के किस राज्ये में सिर्फ एक ही जिला है अपना अंसर कमेंट कीजिए भारत में लक्सेदीप राज्ये में सिर्फ एक ही जिला यानि डिश्टिक है दसवा और आखरी सवाल आपके लिए वह कौन सी संक्या है जो तीन, पाँच और साथ से पूरी कट जाएगी ओप्सन ए, ओप्सन बी, ओप्सन सी, ओप्सन डी आप अपना अंसर कमेंट बोक्स में नीचे लिख कर ज़रूर बेजे वीडियो अच्छ लगी तो वीडियो को लाइक, शेर और ऐसी मज़दार वीडियो देखने के लिए हमारे चनल को सब्सक्राइब ज़रूर करे बाई बाई, गूड़ देख